बच्चों, हम चैप्टर पढ़ रहे हैं A Bicycle in Good Repair और हमने क्या जाना कि भाई लेखक और उसके मित्र साइकिल के आगे के पहिए को जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं और लेखक ने कहा है कि अब तुम साइकिल पकड़ो, मैं पहिए को लगाने की कोशिश करता हूँ। चलो जानते हैं कहानी में आगे क्या हुआ। At length we did get the thing into position. तो भाई ये कहा जा सकता है कि हमने उस चीज़ को उसकी सही स्थिति में ला दिया। And the moment it was in position he burst out laughing. और जिस क्षण वो पहिया अपनी जगह पे आया, जो मेरा मित्र था वो जोर से हँसी से फट पड़ा। I said what's the joke, मैंने कहा कौन सा मजाक किया मैंने? तो उसने कहा well I am an ass. और क्या कहा उस मित्र ने कि भाई मैं एक गधा हूँ। It was the first thing he had said that made me respect him. तो बच्चों ये पहली वो चीज़ थी जो उसने कही थी जिसके कारण मैं उसका सम्मान कर रहा था। I asked him what had led him to the discovery. तो फिर मैंने उससे पूछा कि भाई किस बात के कारण और किस ऐसी खोज के कारण, डिस्कवरी मतलब खोज, किस ऐसी खोज के कारण तुम्हें ऐसी हँसी आई और तुम्हें लगा कि तुम गधे हो? तो उसने कहा we have forgotten the balls. हम तो उन बॉल्स को, वो छोटी छोटी बॉल बियरिंग्स को तो भूल ही गए। तो बच्चों यहाँ पे देखो क्या क्या हमने शब्द पढ़े हैं। पहला है पोजीशन मतलब जगह या फिर स्थिति, मोमेंट यानी क्षण, बर्स्ट आउट मतलब फट गया, लाफिंग यानी हंसना, एस मतलब गधा, रिस्पेक्ट यानी कि सम्मान, डिस्कवरी मतलब खोज, फॉरगॉटन मतलब भूल गया। I looked for my hat. अब मैं अपनी हैट ढूँढने लगा। क्यों? क्योंकि सारी बॉल्स मैंने अपनी हैट में ही रखी थी। It was lying topsy turvy in the middle of the path. अब जो मेरी हैट थी ना वो पड़ी हुई थी उलट पुलट हुई हुई उस मार्ग के बीच में। He was of a cheerful disposition. अब जो मेरा मित्र था ना, मेरे मित्र का बहुत ही हंसमुख स्वभाव था, डिस्पोजिशन था मतलब स्वभाव था। He said, उसने कहा, well we must put back all we find. चलो हम उन सब चीज़ों को जगह पे लगा देते हैं जो हमें मिलती हैं, एंड ट्रस्ट टू प्रोविडेंस, और भरोसा करते हैं ईश्वर पर। मतलब वो चीज़ें तो गुमा दी, साइकिल को खोल दिया, चीज़ें उसकी गुम गई, उसके कुछ पुर्जे गुम गए, तो भी वो मित्र हंस के बोल रहा है कि भाई चलो सब लगा देते हैं जो मिल रहा है, जो जो बाकी सब जो चीज़ें हैं वो भगवान भरोसे छोड़ देते हैं। वी फाउंड इलेवन, हमें ग्यारह बॉल बियरिंग्स मिल गई। We fixed six on one side and five on the other. और हमने उन बॉल्स को कैसे जोड़ दिया, छह बॉल्स एक तरफ और पांच बॉल्स दूसरी तरफ। And half an hour later the wheel was in its place again. और आधे घंटे बाद वो पहिया वापस अपनी जगह पे लग गया। It need hardly be added that it really did wobble now. अब बच्चों ये तो मुश्किल से ही ये बोलने की ज़रूरत है कि वो जो पहिया था ना वो असल में सच में अब डगमगाने लगा था।
तो देखो यहाँ पे हमने क्या क्या शब्द पढ़े हैं। पहला है लाइंग मतलब पड़ा हुआ। फिर है टॉप्सी टर्वी मतलब उलट पुलट। मिडल मतलब मध्य। चीयरफुल मतलब हंसमुख या फिर प्रसन्न। डिस्पोजिशन यानी स्वभाव। ट्रस्ट मतलब भरोसा करना। प्रोविडेंस यानी ईश्वर। हार्डली मतलब मुश्किल से। और वॉबल मतलब डगमगाना। A child might have noticed it कि भाई ये तो अब एक बच्चा भी ध्यान दे के बता सकता है कि मेरी जो साइकिल थी वो अब डगमगा रही थी। He said it would do for the present और मेरे मित्र ने कहा कि भाई वर्तमान में तो ये साइकिल काम कर जाएगी। तो मैंने कहा watching you do this is for real use to me तुम्हें ये सब करते देखना असल में मेरे बहुत काम आया। It is not only your skill that fascinates me ये ना केवल तुम्हारा जो कौशल है उसके कारण मैं मोहित हुआ हूँ। It is your cheery confidence in yourself पर मैं मोहित हुआ हूँ तुम्हारे खुद को लेके विश्वास से। योर इनएक्सप्लिकेबल होपफुलनेस और तुम्हारी अकथनीय आशावाद से भी मैं बहुत ज़्यादा मोहित हुआ हूँ, प्रभावित हुआ हूँ। दैट डज मी गुड जो मेरे लिए कुछ अच्छा कर सकती है। तो बच्चों देखो यहाँ पे क्या क्या शब्द है। नोटिस्ड यानी ध्यान दिया। स्किल मतलब कौशल। फैसिनेट्स मतलब मोहित करना। कॉन्फिडेंस मतलब आत्मविश्वास। इनएक्सप्लिकेबल मतलब अकथनीय। होपफुलनेस मतलब आशावाद। तो बच्चों गाड़ी गाड़ी नहीं, असल में वो साइकिल क्या सच में पूरी तरीके से जुड़ गई? अब जानेंगे अगले वीडियो में। बने रहिएगा मेरे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में।